हाय फ्रेंड्स मैं हूँ Manav welcome to movie shuvie करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। कुछ ऐसी वेब सीरीज लेके आए हैं आपके लिए जो कि ऐसी ज़बरदस्त तरीके की या तो horror state of mind create कर देंगी या फिर साइकोलॉजिकल थ्रिलर ऐसा होगा कि आप बोलोगे, यार, एक एपिसोड से तो काम नहीं चल रहा, ये तो मैं पूरे सारे के सारे सीजन देखूँगा। अब देखो क्या होता है कि जनरली आसपास की जो वेब सीरीज वगैरह आई होती है उसको लेके लोग ज़्यादा उत्तेजित हो जाते हैं, आपको वो वो चीज़ें रिकमेंड करने लग जाते हैं। बट मुझे ऐसा लगता है अगर थोड़ा सा भी बैक इन टाइम जाएँ, मतलब यही कुछ चार पाँच साल पीछे जाएँ, तो कुछ बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त मूवीज़ भी हैं और कुछ अगर दस साल पहले तक भी चले जाएँ तो बहुत ज़बरदस्त तरीके की ऐसी वेब सीरीज़ भी बनी है जिसको पहले टीवी शोज़ कहा जाता था और आपको ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पे ये मिल जाएंगी ये वेब सीरीज़। और ख़तरनाक तरीके की आज भी इनकी IMDb rating है जो मिनिमम एट होगी, जो आज मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको रिकमेंड करता हूँ हैनिबल। ओके, ये अमेजॉन के प्लेटफॉर्म पे आपको मिल जाएगी। इसकी अमेजॉन की रेटिंग ज़बरदस्त तरीके की 8.5 है। 2013 के अंदर आई थी और 2015 में इसका कंक्लूजन हुआ था। बहुत ही अजीब सा रिलेशनशिप यहाँ पर दिखाया जाता है, मतलब सुनोगे <laughs> मतलब गूज़बम्स आएंगे। कहानी यहाँ पर एक है एफबीआई एजेंट की, विल ग्राहम की। उसको ये बोला जाता है कि भैया ये मिसिंग लड़की की एक खबर आई है, ज़रा इसके बारे में जानकारी लो। और पता चलता है कि जी कोई इंसान है जो मतलब सिर्फ एक ही लड़की को नहीं मार रहा है, बहुत सारी लड़कियों को और इधर उधर लोगों को मारे जा रहा है। और उसके बाद ऐसा भी पता चल रहा है कि कुछ अंग वंग भी गायब है, तो कहीं ये कोई कैनिबल तो नहीं है। तो फिर इसकी सपोर्ट के लिए आता है एक अलग से साइकोलॉजिकल डॉक्टर सो टू से, जिसका नाम होता है डॉक्टर हैनिबल। और वो हैनिबल बोलता है कि जी मैं तेरे दिमाग का इलाज कर दूंगा। और पता चलता है कि ये जो हैनिबल वही है कुछ कैनिबल टाइप के हैं, तो कौन किसको इन्फ्लुएंस करता है ये देखने वाली बात होती है। इसके अंदर स्केरी पार्ट ये है कि वो इंसान जिसको ये हेल्प करने के लिए आया है ताकि इसकी मनोदशा जो है वो एकदम काम कंपोज रहे और जो ये अ, किसी भी मर्डरर को देख के ये कहने लग जाता है यार उसके कोई रीज़न रहा रहे होंगे, तो जो ये सॉफ्टी बन जाता है उसको मजबूत करने के लिए जो डॉक्टर हैनिबल आया है ये और इसके जो रिलेशनशिप है एक अलग से डार्क जोन के अंदर चले जाते हैं और वो इसको इन्फ्लुएंस किस तरीके से कर देता है और किस जोन के अंदर कर देता है, जो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न चला जाता है या ये खुद किलर बन जाता है, ये आप फिगर आउट खुद करना। ये जो टेरिफाइंग तरीके की माइंड गेम है, ये जो टेंशन क्रिएट हो जाती है कि भाई अल्टीमेटली ये जो भाई साहब हैं डॉक्टर हैनिबल, ये पकड़ में भी आने वाले हैं किसी के, नहीं पकड़ के आने वाले हैं, ये बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त हो जाता है। <clears throat> सेकंड जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ये एक ऐसी सीरीज़ है जो लोगों को आज तक मतलब मज़े ही मज़े दिए जा रही है। 2010 के अंदर ये शुरू हुई थी। इसकी IMDb rating है 8.1। द वॉकिंग डेड इसका नाम है और बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, नेटफ्लिक्स पे आपको दिख जाएगी। यहाँ पर कहानी होती है, एक बेसिकली शेरिफ होता है जिसका नाम होता है रिक ग्रिम्स। उसकी थैंक यू वेरी मच होने वाला होता है, लेकिन वो चलता है भगवान बचा लेता है उसको, उसको बोलते हैं तू कोमा वोमा में रहे। जब कोमा से वो उठता है तो पता चलता है कि जी उजड़ गया है पूरा पूरा हॉस्पिटल और आसपास जितने भी लोग हैं वो ज़ॉम्बी बन गए हैं। और ये कहता है यार मेरे को अपनी फैमिली को ढूंढना है, कुछ सर्वाइवर्स भी मिलते हैं, तो अब ये सर्वाइवर्स के साथ मिलके कैसे अपनी फैमिली तक पहुंचेगा, कुछ एंटीडोट वगैरह इसको मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कैसे इस हॉस्टाइल वर्ल्ड में जो हर दुनिया में हर दूसरा जना जो है वो ज़ॉम्बी बना फिर रहा है, एक्चुअली दूसरा नहीं हर दूसरा मतलब almost everybody is a zombie, ये कैसे जिएगा इसके अंदर। और जो हैवानियत हो जाती है, एक इंसान दूसरे इंसान को खा गया है सर्वाइवल के लिए वो क्या कुछ करेंगे, ये एक horrifying state of mind create करता है, जैसे कि एक हैनिबल भी एक बहुत ही क्रूअल तरीके का माइंडसेट आपके सामने लेके आता है। तो डेफिनेशन यहाँ पर ये रहेगी दोस्तों हमारे कि हॉरर का मतलब ये नहीं होता कि आपको भूत दिख गया। हॉरर का मतलब होता है कि हॉरिफाइंग स्टेट ऑफ़ माइंड, ऐसा स्टेट ऑफ़ माइंड जिससे कि आपकी मतलब रूह तक काँप जाए, रूह देख के नहीं बट रूह बोले कि भाई ये क्या हो रहा है। अब तीसरी मूवी, तीसरी सीरीज़ के बारे में बात करते हैं, इसकी IMDb Rating है 8.4, ये नेटफ्लिक्स पे आपको देखने को मिलेगी, ऐश वर्सेस ईविल डेड। अब ईविल डेड का नाम आते ही आपके तोते तो उड़ेंगे कि यार मतलब यार रात को मत दिखाना, बट इसके अंदर एक बड़ी अच्छी सी ट्विस्ट भी है, जहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा गोर दिखने वाला है, मतलब काटा फीटी इधर उधर खून खड़ापा, but at the same time आपको जो चीज़ दिखने वाली है वो कि बहुत अच्छी होगी कि यहाँ पर आपको थोड़ा सा सॉफ्टी बना दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हल्का सा कॉमिक रिलीफ भी आएगा आपको, लेकिन इतना बढ़िया आएगा कि IMDb Rating 8.4 है। कई बार ये जो कॉमिक रिलीफ होता है ये लैंड ढंग से नहीं करता और ये जो मिस्टीरियस पन होता है ये घूम जाता है। तो कहानी यहाँ पर ऐश की है जो तीस साल पहले जंगलों के अंदर एक बुक ऑफ डेड को पढ़ने बैठ जाता है, कुछ सस्पेंसफुल सी मूव एक पुराने ज़माने की एंशिएंट टाइप की उसको किताब मिल जाती है और उसके अंदर कुछ पढ़ना शुरू करता है, तो एक जो होती है गंदी सी शक्ति जो होती है वो उजागर हो जाती है, लोग ज़ॉम्बी टाइप से बनने लग जाते हैं और उसके पीछे पड़ जाते हैं, दुनिया के पीछे पड़ जाते हैं। अब थोड़ा दिन तो ये इग्नोर करता है और उसके बाद ये कहता है कि नहीं यार I will take it on myself to save the world, और ये कैसे सेव करता है वर्ल्ड को, और क्योंकि ये अब तीस साल यंगर से जगह ओल्डर हो गया है और ये मिडिल एज मैन हो गया, तो इसकी अपनी बॉडी की डिफिकल्टीज हैं जो ये कैसे सॉल्व करता है वो आपको बहुत ही अच्छा समा बांधता है। और ये भी ऐसी तरीके की सीरीज़ है जो आप एक एपिसोड नहीं देखोगे, बार बार देखते ही चले जाओगे। अब चौथा मैं आपको रिकमेंड करता हूँ जिसकी IMDb Rating 8.2 है, अमेजॉन पे आपको देखने को मिलेगी, पेनी ड्रेडफुल। ये 2014 से लेकर 2016 तक आई थी। ये थोड़ी सीरियस वाला मामला है, यहाँ पर आपको विक्टोरियन लंदन दिखेगा, जैसे ये मैं आपको बोलूँगा गॉथिक तरीके का ट्रीटमेंट दिखेगा, ये सारी चीज़ें आपको दिखनी शुरू होंगी तो आप बोलोगे कि हाँ यार पहले से ही जो माहौल है उस तरीके का डार्क जोन के अंदर चला गया। तो यहाँ पर पहले दिन से ही, पहले स्क्रीन से ही आपको ये इस तरीके के जोन के अंदर डाल दिया जाता है, जहाँ पर आपको आ, कुछ ऐसे लोग दिखेंगे जो एक मिसिंग लड़की की इन्वेस्टिगेशन करते करते ये पता चलता है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा सुपर नेचुरल थ्रेट्स भी हैं लंदन के अंदर। अब ये लंदन के अंदर इन सुपर नेचुरल थ्रेट से कैसे लड़ते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा डार्क हॉरर जोन के अंदर चला जाता है, बहुत ज़्यादा स्केरी इसलिए भी हो जाता है क्योंकि एक तो गोर है, बहुत ज़्यादा ट्विस्ट एंड टर्न है, चिलिंग है, और जो इंसानियत के बिल्कुल ऑपोजिट हो जाता है यहाँ पर मामला, आपको ऐसा लगता है कोई किसी का नहीं है। बहुत डिस्टर्बिंग से इसके अंदर कैरेक्टर्स हैं और कुछ कुछ कैरेक्टर्स हैं जो कहीं ना कहीं ड्रैकुला जो सीरीज़ है या फिर फिक्शनल किताब है उससे भी लेके आए हैं, जैसे डॉक्टर फ्रैंकनस्टाइन, वेनेसा, एथन और बेलकन, ये सारे सारे जो कैरेक्टर्स हैं, डोरियन ग्रे जो भी कैरेक्टर्स हैं सारे, ये सारे जब वापस आते हैं और ये मिली जुली संगठन बनाते हैं कि कैसे हम सुपर नेचुरल से लड़ेंगे, ये एक अपने आप में एक्सपीरियंस है। और जो इनकी आपस में इक्वेशन है ये एक स्केयर क्रिएट करके रखती है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी एक दूसरे से दूर हुए तो भैया भूत भैया जो है वो छोड़ेंगे नहीं। अब फिफ्थ पे ये मेंटल टॉर्चर है एक बिल्कुल सीरीज़, ये 2013 से लेकर 2017 तक ये आई थी। ये आपको जियो के प्लेटफॉर्म पे देखने को मिल जाएगी आज की डेट में। ऑफ कोर्स सब्सक्रिप्शन तो देना ही पड़ेगा। IMDb की रेटिंग है 8.1। इसका नाम है बेट्स मोटेल और यहाँ पर किस तरीके से मोटेल एक खरीदा जाता है बेट्स परिवार के थ्रू जब उनके फादर साहब का थैंक यू वेरी मच हो जाता है। और जब नॉर्मन बेट्स बेसिकली जो सेंट्रल कैरेक्टर है यहाँ पर, उसको कुछ कुछ ब्लैकआउट्स होते हैं और उसके बाद वो साइको बिहेवियर करने लग जाता है, किसी को भी मार सकता है, उसको ऐसा लगता है कि वो किसी से बात कर रहा है, वो कौन है फिगर आउट करते हो। उसकी मॉम है जो उसको सबसे ज़्यादा समझती है और उससे एक अजीब सा डायनामिक्स उसके साथ बन जाता है। और ये जब डायनामिक्स बनता है तो आप मदर के लिए कंसर्न फील करते हो क्योंकि वो कितना प्यार करती है अपने बच्चे को, बाय द सेम टाइम उसके लिए कंसर्न ये भी होता है कि ये भाई साइको ये कुछ भी कर सकता है। तो ये मूवी, ये सीरीज़ किस तरीके से प्रोग्रेस होती है आप देखते हो, काफ़ी स्कैरी है। नॉर्मन बेट्स जो है वो एक अलग तरीके की मैडनेस यहाँ पर लेके आता है, साइकोटिक बिहेवियर लेके आता है और थोड़ा क्योंकि शॉकिंग तरीके का ट्रीटमेंट वो लेके आता है तो आपको टेंशन बनी रहती है कि भाई अब इस बार ये क्या करने वाला है, ठीक है, जिसकी वजह से दोनों माँ बेटा कुछ ना कुछ ट्रबल्स में रहते हैं। और पहले सीजन से ही आपको ऐसा लगता है सब कुछ नॉर्मल है, अच्छा से इन्होंने मोटल वोटल खरीद लिया, चलाएंगे <laughs> मिलजुल के, लेकिन इनकी ज़िंदगी कैसे चलेगी उसके बाद एक सीज़न के बाद दूसरा सीज़न आप फटाफट से देखते रहते हो। तो मेरा मुद्दा ये था कि ऐसी मैं आपको पांच सीरीज़ बताऊं जिसके अंदर कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा गोर है, कटम कटाई है, बहुत ज़्यादा स्लैशर टाइप की आपको चीज़ देखने को मिलेगी, हॉरर देखने को मिलेगा और कुछ ऐसा समा बन जाएगा कैरेक्टर्स के अंदर कि आप बोलोगे कि यार मैं इनको छोड़ नहीं पा रहा हूँ, ये तो मैं शुरू कर दिया तो मैं पूरा ही देखूंगा, ठीक है। ये देखना शुरू करो और फिर मेरे को बताना कि आपको कितना मज़ा आया इन सबको देखने में। Bye bye.